Knock and it shall be opened unto you का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Knock and it shall be opened unto you का अगर हिंदी में मतलब समझें तो ये होता है कि खटखटाओ और वह तुम्हारे लिए खोल दिया जाएगा। लेकिन ये जो कोट है ये बाइबल से लिया गया है और बाइबल में ऐसा कहा गया है कि Knock and it shall be opened unto you, यानी कि अगर आप गॉड में बिलीव करते हैं, गॉड पर भरोसा रखते हैं और प्रेयर करते रहते हैं तो आपका जो मैसेज है वो गॉड तक ज़रूर जाएगा और जो भी आप अपने जीवन में रास्ते खुलवाना चाहते हैं या जो भी हेल्प चाहते हैं, जो भी गाइडेंस आप गॉड से चाहते हैं, वो आपको ज़रूर मिलेगी। तो ये एक मेटाफोरिकल वे में कहा गया है कि आप जैसे दरवाजे पर Knock करेंगे, जैसे दरवाज़ा खुल जाता है, वैसे ही अगर आप गॉड की प्रेयर करेंगे तो आपको उसका फल भी ज़रूर मिलेगा, ज़रूर जो है गॉड आपको सही रास्ता दिखाएंगे या आपकी हेल्प करेंगे। इसके बारे में अगर आप और अधिक पढ़ना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, इसे आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।